नमस्कार, Newsiyana में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं कमलेश कुमार सिंह। आज आपके सामने पहली बार स्क्रीन पर आया हूं, इसलिए गुस्ताखी के लिए माफी। चलिए अब बात इस वीडियो के मुद्दे पर। दरअसल आज तड़के सुब्रमण्यम स्वामी ने मोदी सरकार को चेताते हुए एक Tweet किया है। वैसे सुब्रमण्यम स्वामी किसी परिचय के मोहताज तो हैं नहीं, फिर भी स्वामी भाजपा के राज्यसभा सांसद, हार्वर्ड से अर्थशास्त्र से पीएचडी, कानूनविद, लंबी फेहरिस्त है। कुल मिलाकर देश में लगभग सभी ज्वलंत मुद्दों पर राय रखने और विभिन्न प्लेटफॉर्मों, अदालत व सांसद से लेकर सोशल मीडिया में मुहिम चलाने वाला अगर कोई शख्स सबसे ज्यादा मुखर दिखे तो वह है सुब्रमण्यम स्वामी। इन दिनों स्वामी मेडिकल प्रवेश परीक्षा यानी नीट और इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा यानी जेईई की प्रस्तावित एग्जाम को टालने की मुहिम चला रहे हैं। दरअसल जेईई 1 से 6 सितंबर और नीट एग्जाम 13 सितंबर को प्रस्तावित है। स्वामी कोरोना वायरस, बाढ़ और तमाम 13 दुश्वारियां का हवाला देते हुए इन एग्जामों को दीपावली तक टालने की गुजारिश कर रहे हैं, या कहें तो एक मुहिम चला रहे हैं। इसी कड़ी में आज स्वामी ने Tweet में कहा है, अगर हमारी मोदी सरकार अब भी नीट जेईई एग्जाम थोपने पर आमादा रहती है तो यह 1976 में नसबंदी की तरह एक बड़ी गलती साबित होगी। 1977 में इंदिरा गांधी के लिए नाश का कारण बना। भारतीय मतदाता चुपचाप भुगत लेते हैं, लेकिन उनकी यादाश्त लंबी होती है। आखिरकार स्वामी ने अपने Tweet में 1976 और साल 1977 का जिक्र क्यों किया? माना जाता है कि संजय गांधी के नसबंदी कार्यक्रम से उपजी नाराजगी की 1977 में इंदिरा गांधी को सत्ता से बाहर करने में सबसे अहम भूमिका रही। अब सोचने की बारी आपकी कि क्या नीट और जेईई एग्जाम तय तारीख पर होते हैं तो इसका मोदी सरकार पर क्या असर पड़ेगा।